दिया जैसे आती है, निशिगंधा बोलती है कि मेरा श्रृंगार जो तुम्हारे पास है उसको वापस करो, तभी मैं ये मोम का पुतला हटाऊँगी, नहीं तो ये लोग इसी तरह पिघल के ख़त्म हो जाएँगे। दिया बोलती है कि ऐसा मत करो निशिगंधा, ये लोग को छोड़ दो। निशिगंधा बोलती है, मैं तभी छोड़ूँगी जब तुम मेरा श्रृंगार दोगी। तो दिया बोलती है, ठीक है चलो मैं तुम्हारा श्रृंगार देती हूँ। दिया उसको उस पेड़ के पास लाती है जहाँ सभी सावित्री का पूजा किए रहते हैं और वो पेड़ के पास आती है, बोलती है तुम्हारा श्रृंगार इस पेड़ के पास है। वो देखती है, फिर उसको बोलती है दिया से कि देखी मैं जीत गई, तुम हमेशा मुझसे हार जाती है। और दिया दुखी मन से उसको देख रही होती है। जैसे ही वो पेड़ के पास जाती है, श्रृंगार जैसे ही छूने के लिए अपना अंगूठी उठाती है, तभी उसको उसमें से चमत्कार, उसको शौक लगता है, झटका लगता है शरीर में और वो बोलती है ऐसा तुम मेरे साथ क्यों कर रही हो, वो श्रृंगार जो मेरा है वो तुम ला के दो। तो वो दिया बोलती है कि तुम पहले वो लोग को छोड़ो, वो लोग को मोम से हटाओ, तभी मैं तुम्हारा अंगूठी और जो तुम्हारा श्रृंगार है मैं ये करूँ, हटाऊँगी। तो निशिगंधा उसको मारने का कोशिश करती है तो दिया बोलती है ऐसा मत करो, हम लोग एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, रक्षा कवच जो हम लोग एक दूसरे का बंधा हुआ है तो तुम मुझे मार भी नहीं सकती है। तब निशिगंधा सभी को आज़ाद की, जो पुतला बना के रखी थी मोम का, और दिया को दिखा रही है कि देखो मैंने उन लोग को आज़ाद कर दिया। सभी जब आज़ाद हुए तो उन लोग को शरीर में दर्द हो रहा था, माथे में दर्द हो रहा था और बोल रहे थे ये क्या हो गया, हम लोग का पूरा परिवार बोल रहे हैं। मासा को समझ में आ रहा था, सभी याद आ रहे थे कि ये निशिगंधा ही की है और उनको सभी चीज़ याद आ रहा था कि कैसे दिया को बॉक्स से मैं मंगलसूत्र निकाली या कैसे हम लोग एक दूसरे का बात किए कि कैसे वट सावित्री पेड़ के पास ले जाना है, करनी माँ का वो लिखा हुआ सब उनको माशा को याद आया और वो सोच रही थी। और यहाँ दिया और निशिगंधा बातें कर रहे थे तो दिया जाके अंगूठी उसका उठा के अलग से रख दी और बोली कि ठीक है अब तुम उठा लो। और जैसे ही अलग रखी, निशिगंधा उत्साहित होके अंगूठी जैसे ही उठाने गई, दिया उस मंगलसूत्र से उसको पेड़ में बाँध दी और वो जैसे ही उसको बांधी तो दिया बोली कि तुमको क्या लगता है कि तुम विजयी प्राप्त करोगी, मैं तुमसे दो कदम आगे चल रही हूँ। तब निशिगंधा फिर हंसती है और बोलती है कि तुमको योगिनी ने आधा ही बताया है और ये मंगलसूत्र तुमको कैसे मिला? मैं ये मंगलसूत्र बहुत दिनों से तलाश कर रही थी। और वो बोल, उस बंधन को हटा देती है और दिया के पास आके बोलती है, तुम मुझे इस पेड़ में तभी बाँध सकती हो जब तुम्हारा पति साथ में होगा और पति पत्नी के प्रेम से ही मुझे तुम नष्ट कर सकती हो। तभी मोक्ष वहाँ आ जाता है। तो निशिगंधा सोचती है कि इसका वशीकरण क्या हट गया है मेरा दिया हुआ। तो दिया पहले ही हटा दी थी और उसको याददाश्त सभी आ गए थे और वो रिकॉर्ड कर दी थी मोबाइल में ताकि तुम्हें सब याद आ जाएँगे कि निशिगंधा कैसे कैसे की थी। और वैसे ही जैसे उस वशीकरण में था, उठा मोबाइल में उसका रिकॉर्ड सब देखा कि वो सकारा है कि हाँ निशिगंधा एक सुहागन चुड़ैल है। और तब वो निशिगंधा के पास जाता। निशिगंधा अभी सोच ही रही होती है कि ये क्या हो गया, ये वशीकरण से कैसे हट गया मोक्ष। तभी दोनों जो मंगलसूत्र का बंधन उसके तरफ देते हैं और जैसे ही उसके तरफ फेंकते हैं वो सावित्री, VAT Savitri ke ped से चिपक जाती है और वो बंध जाती है और जलने लगती है और दोनों उस बंधन मंगलसूत्र से दोनों मिल के उसको निशिगंधा को, सुहागन चुड़ैल को बांधते हैं और वो तड़पने लगती है, जलने लगती है, चिल्लाने लगती है और मोक्ष जो है दिया को समझाता है कि मैं बहुत कष्ट दिया तुम्हें, तुम अकेले लड़ी इस सुहागन चुड़ैल से। दिया बोलती है तुम वशीकरण में भी था तब भी तुम मेरा सहायता करता था, मैं अकेले नहीं थी, हमेशा तुम मेरे साथ रहे हो। तब मोक्ष उसको समझाता है और बोलता है कि तुम सच में बहुत इसका चुड़ैल का प्रकोप झेली हो और चुड़ैल जल जाती है और वहाँ पे वो ख़त्म हो जाती है। दिया को भी जलन होती है क्योंकि जो उससे सूत्र बंधे हुए थे तो उसको जलन हो रही है। यहाँ मासा पंद्रह सुहागनों को ला रही है वट सावित्री का पूजा करने के लिए और सभी महिलाएँ आगे बढ़ के आ रहे हैं पूजा करने के लिए। यहाँ निशिगंधा जल चुकी थी और दिया मोक्ष को बोलती है कि मुझे गाय पूजा करनी है। मोक्ष बोलता है कि मैं भी चलूँगा। तब वो बोलती है कि नहीं, तुम यहीं रहो, ये सुहागन चुड़ैल जो जल रही है सभी देख के डर जाएँगे, तुम सबको समझा देना, मुझे अकेले ही जानी होगी पूजा करने। और मोक्ष उसको मांग में सिंदूर भरता है, बोलता है कि मैं अभी तुमको सिंदूर लगाऊँगा आज के दिन। दिया को जलन होती है क्योंकि उसको पता है कि मैं भी साथ साथ मरूंगी, क्योंकि उस वो मर रही है तो रक्षा जो बंधा हुआ सूत्र मैं भी ख़त्म हो जाऊंगी, मोक्ष से जुदा हो जाऊँ।